फ्रेंड्स, कंपटीशन के लास्ट के मंथ में ओनली क्लेन और टी थ्री लेने से सब कुछ नहीं हो जाता है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। ऐसे चीज़ें यूज़ करो जो फ्रेंड्स कंपटीशन के लास्ट के मंथ में ओनली क्लेन और टी थ्री लेने से सब कुछ नहीं हो जाता है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। ऐसे चीज़ें यूज़ करो जो नेचुरल होते हैं और साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, ताकि जब आप बाद में टी थ्री क्लेन वगैरह यूज़ करो तो आपका जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाए। सभी मॉडल्स, एक्टर्स और जिनको ब्लोटिंग होता है वो यही फॉलो करते हैं। मेरे पास है लिपोसिक्स का डायरोटिक, आप नाव का वाटर आउट या एक्सपेल भी यूज़ कर सकते हो, एक्सपेल कुछ खास नहीं है। तो इनका जो कॉम्पोजिशन है वो सारा नेचुरल है, इससे आपको स्लीपिंग पैटर्न में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका हार्ट बीट फास्ट नहीं होगा, तो इसको आप लंबे समय तक कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद जब कंपटीशन के 20-25 दिन पहले आप क्लेन टी थ्री वगैरह ऐड करते हो तो रिज़ल्ट और भी एक्स एग्रावेट हो जाएगा, मतलब कि बढ़ जाएगा। और इसका जो कॉम्पोजिशन है वो आपके मसल और फैट के बीच जो वाटर होता है वो वाटर को कम करता है, सबक्यूटेनियस वाटर को कम करता है और ये कोई फैट बर्नर नहीं है और इससे आपको नींद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका नींद डिस्टर्ब नहीं होगा, नींद आपका हैम्पर नहीं होगा। सो कंपटीशन से 40 दिन पहले नेचुरली या ऐसे भी अगर आप ब्लोटेड रहते हो, वाटर रिटेंशन, फेस वगैरह फूल जाता है, तो आप डायरोटिक्स जो नेचुरल होता है उसको आप ऐड कर सकते हो। ये आपको लीन रखेगा और आपका बॉडी वाटर रिटेन नहीं करेगा। इसका जो कॉम्पोजिशन होता है dandelion, horse root, uva ursi, parsley, apart from that इसमें मैग्नीशियम होता है, पोटाशियम होता है, जो आपके बॉडी से एक्स्ट्रा वाटर को शेड करता है और आप लीन लगते हो। तो फ्रेंड्स, आप जब इसको यूज़ करते हो बाद में कंपटीशन के टाइम में लैसिक्स वगैरह आप ऐड करते हो तो एक एक्स्ट्रा ग्रेनीनेस आपके बॉडी में नज़र आता है। लेकिन आप हल्के में लेते हो कि सप्लीमेंट से कुछ नहीं होगा, ओनली स्टेरॉयड स्टेरॉयड स्टेरॉयड। और इस तरह के जो डायरेटिक्स होते हैं इसमें डेंडलियन रूट, यूवी और बहुत सारे जो नेचुरल fatloose या वाटर रिटेन जो बॉडी में करता है उसको निकालता है। तो आप अलग-अलग जो इंग्रेडिएंट है उसको ना ख़रीदने से बेटर आप इस तरह का कोई सप्लीमेंट लो जिसमें मिक्स हो सारा सामान, डैंडलियन आपका यूवी उर्सी, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा वाटर आप शेड कर सको। तो मैं कहूँगा अगर आप फ़ोटो शूट कर रहे हो या कंपटीशन है तो सप्लीमेंट में ये जो नेचुरल डायरेटिक होता है उसको ज़रूर लेना, हल्के में मत लेना क्योंकि ये एक्स्ट्रा काम कर देता है। जब आप लैसिक्स वगैरह ऐड करते हो, लैसिक्स बहुत डेंजर है, लूप डायरेटिक होता है और आपको हेडेक हो सकता है, चक्कर आ सकता है, क्रैम्प्स आ सकता है, इसकी वजह से आप गिर सकते हो। लेकिन आप इसको 40 दिन पहले लेकर चलोगे तो लीन हो जाओगे। ये सीक्रेट है सभी मॉडल्स का, एक्टर्स का, और जो ब्लोटेड होते हैं जिनको लीन लगना है ऑल ईयर अराउंड। और इसका जो सारा कंपोनेंट है वो होता है नेचुरल। आप नौ का ख़रीदो, एक्सपेल ख़रीदो या न्यूट्रिक्स का ख़रीदो, doesn't matter, composition natural diuretics होना चाहिए। So that is friend, so that is their friend. मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और जो रेड बटन निकल गया उसको भी टक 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 ज़रूर दबाना।